Hello to everyone, जय हिंद। मेरा नाम है अतुल धीमान एंड बच्चों आप सभी जानते हैं कि सर्विस सिलेक्शन बोर्ड में रेकमेंड होना आपके लिए कितना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। जो भी बच्चा अपने ड्रीम को पूरा करने की कोशिश कर रहा है, वो ड्रीम क्या है? That is to become an officer in the armed forces. उसको पता है कि एसएसबी में रिकमेंड होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। सो वो जो चीज़ है उस पड़ाव को पूरा करने के लिए हम आपके लिए अब शुरू कर चुके हैं मिशन एसएसबी सिलेक्शन सीरीज़। इस सिलेक्शन सीरीज़ के अंदर मैं और बाकी जो जितने भी सर्विंग वेटरन्स हैं या जो आर्म्ड फोर्सेस के रिटायर्ड लोग हैं, वो आपको गाइड करने के लिए अब इस सीरीज़ के अंदर वीडियोस बना रहे हैं, ताकि आपको और ज़्यादा अवेयरनेस आए और आप बहुत तरीके से अपने टारगेट को ख़त्म कर पाएँ। टारगेट क्या है? एसएसबी में रिकमेंडेशन लेना, है ना। सो बच्चों, आपने लास्ट वीडियो ज़रूर देखी होगी। उस लास्ट वीडियो के अंदर मैंने डिस्कस किया था डे 1, है ना। लेकिन डे 1 से काम नहीं चलेगा, हमें पूरे 5 दिन के बारे में पता होना चाहिए कि क्या होता है क्या नहीं होता, राइट। तो let's begin with the session. 5 दिन का जो एसएसबी इंटरव्यू प्रोसेस है, इसमें आपको पता है कि हमारे पास डे 1 है, स्क्रीनिंग इन हो चुके हैं हम लोग, राइट। अब हमारा नेक्स्ट स्टेज आता है स्टेज 2, जिसमें डे 1 की बात हम लोग स्पेसिफिकली करेंगे। डे 1 जो होता है वो होता है साइकोलॉजिकल टेस्ट। वहां पे आपका जो है पूरा का पूरा जो मन है उसको चेक किया जाता है, उसको खोला जाता है और उसको खोल के ये देखा जाता है कि इसके मन में क्या चल रहा है, मनसा जिसे कहा जाता है, है ना। अब वो मन को, साइकोलॉजी को एक कैंडिडेट की चेक करने के लिए कुछ टेस्ट होते हैं। उस टेस्ट में आपका टैट होता है, वैट होता है, एसआरटी एंड एसडी होता है। ये 4 टेस्ट आपके डे 2 के अंदर होते हैं। तो आइए इसको अलग अलग तरीके से समझने की कोशिश करते हैं और इसके ऊपर मेहनत करने के ऊपर जो है मेहनत की शुरुआत करते हैं। जो साइकोलॉजिकल टेस्ट है बच्चों, इसमें आपके पास क्या आता है, टेस्ट आते हैं जैसे कि आपका TAT, that is thematic apperception test. Next is VAT, word association test. Third is SRT, that is situation reaction test, and fourth is self description test. सबसे पहले मैं बात करूंगा टैट की, है ना। तो टैट के ऊपर चलते हैं और टैट में आपके पास होता क्या है। टैट में बच्चों आपको 11 पिक्चर्स दिखाई जाती हैं। मैंने ये पीपीडीटी के अंदर भी आपको बताया था कि पिक्चर्स आपको दिखाई जाती हैं। Same applies to here also. TAT में भी क्या होता है, आपको पिक्चर्स दिखाई जाती है। ये जो पिक्चर्स हैं इनका नंबर है 11। 11 आपको पिक्चर्स दिखाई जाती है, जिसमें जो लास्ट वाली पिक्चर होती है वो एकदम ब्लैंक पिक्चर होती है, जिसमें आपने खुद अपने दिमाग में सोचना है कि क्या हो सकता है, है ना। खुद अपना परसीव कर लेना है कि ब्लैंक पिक्चर में क्या बना सकते हैं आप, राइट। और हर पिक्चर जो है, पहली, दूसरी, तीसरी, चौथी, वो आपको दिखाई जाती है 30 सेकंड के लिए। 30 सेकंड के लिए आपको ये पिक्चर दिखाई जाती है, राइट। जैसे आपको ये देखिए, हाँ, ये आपको 30 सेकेंड पहले गई, फिर 30 सेकेंड ये पिक्चर आपको दिखाई जाएगी। आपको 30 सेकेंड जब पिक्चर दिखा दिया गया, उसके बाद आपको 4 मिनट का टाइम मिलेगा to write a story on this particular picture, right. इसके ऊपर जो है आपने पिक्चर आपने ये पिक्चर देखी, इसको परसीव किया, उसके बाद आपको 4 मिनट मिलेगा to write a story, right. उसके बाद दोबारा से एक और पिक्चर आपके सामने आ जाएगी और इस तरीके से आपको जो है पिक्चर दोबारा से दिखाई जाएगी। तो इस तरीके से 11 पिक्चर्स जो हैं आपके पास आती जाएंगी। 4 मिनट का टाइम मिलेगा, फिर 30 सेकेंड की पिक्चर, फिर 4 मिनट का टाइम, फिर 30 सेकेंड की picture, and the last one would be the blank slide where you have to write a story with your own perception, right. चलिए, ये हो गया टैट का पूरा का पूरा टेस्ट। इसके बाद हम लोग बात करते हैं वर्ड एसोसिएशन टेस्ट की। अब वर्ड एसोसिएशन टेस्ट कुछ इस तरीके से होता है जहां पे आपको 60 वर्ड्स जो होते हैं, 60 words one by one by one दिखाए जाते हैं। 60 वर्ड्स। फॉर एग्जाम्पल आपको दिखा दिया केयरफुल, आपको दिखा दिया एग्री, ब्यूटीफुल, उसके बाद can not, confuse, ये सारे आपको 60 वर्ड आपको दिखा दिए गए, राइट। और इसके बाद क्या है, आपको एक वर्ड दिख गया, वो वर्ड जो होगा स्क्रीन पे 15 सेकेंड तक रहेगा, ठीक है। और नेक्स्ट जो 15 सेकेंड होंगे उसमें आपको उस वर्ड का एक सेंटेंस लिखना है, राइट। फॉर एग्जाम्पल आपके पास है केयरफुल। केयरफुल का आपने क्या सोचा दिमाग में, India is careful in dealing with China, ऐसे ही एक सेंटेंस बना दिया। एग्री है, wise people agree to disagree. So ये सारी चीज़ें प्रैक्टिस के साथ आप कर सकते हैं बहुत अच्छे से। बट ये सोच के चलेंगे कि नहीं मेरे अंदर से ही बात निकलेगा, अंदर से ही सेंटेंस निकलेगा, this is wrong. With practice आपका जो सोचने का तरीका होगा वो और ज़्यादा निखर के आ जाएगा, पॉलिश होके आ जाएगा, and then you can make very good sentences, positive sentences, right. तो इस तरीके से 60 वर्ड्स आपके सामने आएंगे, हर वर्ड 15 सेकंड तक रहेगा, 15 सेकंड तक आपको लिखना पड़ेगा और फिर उसके बाद जो है नेक्स्ट वर्ड आ जाएगा। Then this is situation reaction test, right. इस सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट के अंदर क्या होगी, 60 सिचुएशंस आपको दी जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल आपको एक बुकलेट मिलेगी, उसमें 60 सिचुएशंस आपको दी जाएंगी और आपने जो है अपनी हर सिचुएशन का रिस्पॉन्स लिखना है। फॉर एग्जाम्पल आप क्या लिखेंगे, जैसे he was going to college to appear in the examination and he finds a small boy has been hit by a scooter, the scooter owner has run away, he, अब क्या करेगा वो, है ना। तो ये सिचुएशन आपके सामने आ गई कि वो व्यक्ति जा रहा था कॉलेज में, है ना, अपने एग्जाम के लिए, लेकिन बीच रास्ते में वो देखता है एक छोटा बच्चा जिसको एक स्कूटर ने हिट कर दिया है, इंजर कर दिया है, राइट। अब वो जो स्कूटर ओनर है वो भाग गया है।
ठीक है, तो अब आप क्या करेंगे, what would be your reaction, है ना। तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा क्या रिएक्शन होगा आपका, जल्दी बताइएगा। इसी तरीके से आपको उस बुकलेट में 60 सिचुएशंस आएंगी, 60 रिएक्शंस लिखने हैं। अब आप बोलेंगे कि सर टाइम 30 मिनट का है, कैसे लिख पाएंगे? कोई बात नहीं, बच्चों के छूट जाते हैं, बट इतना आपने अटेम्प्ट करना है कि कोशिश करना है कि ज़्यादा से ज़्यादा पूरा अटेम्प्ट किया जाए, राइट। चलिए SRT हो गया, उसके बाद आता है self description. Now self description is very very important. आपको लिखना है कि आपके पेरेंट्स, आपके फ्रेंड्स, आपके टीचर्स, आप खुद अपने बारे में क्या समझते हैं। आपको 15 मिनट का टाइम मिलेगा और ये जो सेल्फ डिस्क्रिप्शन होगा जिसमें आप पेरेंट्स का ओपिनियन, टीचर्स ओपिनियन, बॉस का ओपिनियन अगर आप काम करते हैं, को ओपिनियन का जो होगा, ठीक है, उसके बाद फ्रेंड्स का ओपिनियन, कलीग्स का opinion, self opinion, what is your aim in life, quality you like to develop, ये सारे सवाल आपको सेल्फ डिस्क्रिप्शन में आएंगे। You will be getting 15 minutes of time, right. तो ये 15 मिनट का आपको अच्छे से टाइम मिलेगा एंड that's it. आपका साइकोलॉजिकल डे जो होगा, स्टेज 2 का डे 2, वो खत्म हो जाएगा। तो ये क्या है, ये हेक्टिक शेड्यूल है। टैट के साथ टैट में स्टोरीज होंगी, उसके बाद आपके पास वैट आएगा जिसमें वर्ड्स होंगे, उसके बाद आपके पास SRT आएगा जिसमें आपकी सिचुएशंस होंगी, उसके बाद आपका क्या आएगा, सेल्फ डिस्क्रिप्शन आएगा जहां पे आपको सेल्फ डिस्क्रिप्शन मतलब सेल्फ डिस्क्राइब करना है। तो ये सारी चीज़ें आपके साइकोलॉजिकल टेस्ट के अंदर आने वाली हैं, है ना। तो इन सभी को अच्छा परफॉर्म करने के लिए you have to practice and you are not suppose to practice just after giving your exam. You are suppose to practice simultaneously while preparing for your written exam also, right? Because जो बच्चे को अवेयरनेस है कि कितना इंपॉर्टेंट है डेली इन चीज़ों को प्रैक्टिस करना या हफ्ते में 2-4 बार प्रैक्टिस कर लेना, उसकी जो साइकोलॉजी होगी उसको धीरे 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 सही साइकोलॉजी की तरफ वो जाएगा। लेकिन अगर आपने इस चीज़ को प्रैक्टिस करने की कोशिश की कि हाँ चलो मैं ऐसे ही कर लेता हूँ कि हाँ चलो SSB आ रही है नेक्स्ट वीक, नेक्स्ट हफ्ते, तो आराम से इसको प्रैक्टिस करके काम बन जाएगा, नहीं, because सवाल तो यही होंगे और आंसर्स आप लिखेंगे, लेकिन the point is जो आंसर आप लिखेंगे वो आंसर जो है सेम सिचुएशन अगर आपको GTO में दे दी, आपको IO ने पूछ लिया, इंटरव्यूइंग ऑफिसर ने पूछ लिया, सेम सिचुएशन यहाँ पर साइकोलॉजी में भी सेम सिचुएशन GTO में और IO में, तो आप जितने भी रट के चीज़ें गए होंगे वहाँ पे कॉन्ट्राडिक्शन आ जाएगी, क्योंकि आपको नहीं पता चलेगा कि मैंने कहाँ पे क्या रिस्पॉन्स दिया था, राइट। तो इसीलिए प्रैक्टिस बहुत इंपॉर्टेंट है। सो फाइनली हम लोग बात कर रहे हैं डे 3 एंड डे 4 की, मतलब डे 2 हो चुका है। अब कल जो है हम लोग नेक्स्ट वीडियो के अंदर बात करेंगे डे 3 एंड डे 4 की, which is मेरा बड़ा फेवरेट होता था जीटीओ। सो जीटीओ की हम लोग बात करेंगे। जीटीओ थोड़ा सा लेंदी होता है, 2 दिन का बहुत ही हेक्टिक शेड्यूल होता है स्टूडेंट्स के लिए। So we'll be talking about this very specifically in our next video. So these are our courses. Colonel Sanjeet Sirohi, साथ ही साथ हमारी ये जो टीम है एसएसबी की, ये बिल्ड कर रहे हैं हम लोग। बहुत बढ़िया तरीके से आपको एसएसबी का कंटेंट दिया जा रहा है। 700 750 का कोर्स प्राइस है, बट डजेंट मैटर because मैं आपको अभी कोड दूंगा, उस कोड को लगा के आप बहुत बढ़िया तरीके से इसमें भी डिस्काउंट ले सकते हो। सो बेसिकली क्या है, ये साइकोलॉजिकल टेस्ट, ये जीटीओ, ये अलग अलग कोर्सेज है, ये कंबाइंड कोर्स है जो 4000 का है। बट इसमें अगर आपने कोड लगाया that is Y588 Y588, तो आपका ये जो कोड होगा, ये जो कोर्स होगा, ये काफ़ी सस्ता आपको मिल जाएगा, जितना दिखाया जा रहा उससे भी कम, राइट। तो मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप देख सकते हैं। आप एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। उस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के बाद ऑल कोर्सेज में जाइए। ऑल कोर्सेज में आप जाते हैं, डिफेंस में घुस जाइए। यहाँ पे देखिए सर्विस सिलेक्शन बोर्ड है नीचे, राइट। और यहाँ पे आप किसी भी कोर्स को देख सकते हैं, पीआई को देख सकते हैं, जीटीओ को देख सकते हैं, ये सारे कोर्सेज हैं। यहाँ पे आप Y588 coupon code लगा दीजिएगा। ये कूपन कोड आपने लगा दिया Y588 और ये 690 रुपीज़ का, 689 रुपीज़ का आपको पड़ेगा। तो याद रखिएगा, जब भी आपने कोर्स लेना है Y588 लगा दीजिए, आपको सबसे ज़्यादा डिस्काउंट मिलेगा हमारे कोर्सेज के ऊपर, राइट। सो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। Thank you and जय हिंद।